अब मैं आपको बताता हूँ आप सामान को अपने घर या दुकान पर कैसे मंगवा सकते हैं किसी भी सामान को मंगवाने के लिए आपको सामान के रेट के अलावा कोरियर चाज अलग से देना होता है सामान को आपके पास भेजने से पहले हम लोग सामान की पैकिंग करते समय वीडियो बनाकर आपके पास भेशते हैं जिससे कि आप देख पाएं कि जो सामान आपने ओडर किया है उसका प्रॉपर कलर मैच हो रहा है या नहीं प्रोडक्ट का मॉडल नंबर सेम है या नहीं है बाकी otherwise कोई दिक्कत तो नहीं है इसके बावजूद भी आपके पास माल पहुचने के बाद कोई दिक्कत आती है तो आपकी तरफ से और हमारी तरफ से दोनों तरफ से कॉरियर चार्ज हमारा होता है otherwise माल की टूट फूड की जिम्मेदारी भी हमारी होती है आप निस्चिन तोकर ओर्डर कर सकते हैं सामान पैक हो जाने के बाद में आपको पेमेंट ओनलाइन करनी होती है यहाँ पर आ करके कई भाई अटक जाते हैं क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि ऐसा तो नहीं है कि हम पेमेंट डाल देंगे और माल हमारी पास नहीं आएगा तो आप पेमेंट निस्चिन तोकर डाल सकते हैं पेमेंट की पूरी जिम्मेदारी हमारी होती है मान करके चलिए कि आपने पेमेंट डाल दिया है और हमारी पास माल नहीं है, तो हम लोग माल बाहर से मंगवा करके भेजते हैं, चाहे इसके लिए में नुकसान क्यों न उठाना पड़े, आप order निस्चन तोकर लगा सकते हैं